Good morning students. Today I explain you chapter 1 of English Reader, that is the Shoemaker of Paris. Paris का shoe maker means cobbler, जो जूते बनाते हैं। There is an extract from Charles Dickens' A Tale of Two Cities, a novel with the French Revolution as its backdrop. It highlights the agony of a daughter who remained separated from her father for a long time. ये एक चार्ल्स डिकन्स की स्टोरी है, टेल ऑफ टू सिटीज़, उनकी नॉवल से थोड़ा सा पार्ट लिया गया है जो कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले का पार्ट है। और इसमें, इस स्टोरी में एक बेटी की, बेटी का दुख बताया हुआ है कि वो अपने पापा से दूर होकर कैसे दुखी रहती है। It is the year 1775. The place is Paris, the capital of France. Paris was then a great and rich city, but some parts of the city were very poor. The poorest district of all was Saint Antoine. There the people lived in great poverty. They were hungry, hungry, ragged and desperate. Misery hung like a black cloud over Saint Antoine. ये 1775 की बात है और जगह पेरिस, पेरिस फ्रांस की कैपिटल है। पेरिस उस टाइम बहुत बड़ी और रिच सिटी थी, लेकिन पेरिस के कुछ पार, कुछ शहर ऐसे थे जो तब भी गरीब थे और सबसे गरीब उसमें ज़िला था सेंट एंटोइन। वहाँ पर, वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा गरीबी में रहते थे। वो भूखे, उनके कपड़े फटे पुराने और दुख, बहुत दुखी थे और वहाँ पर दुख एक काले बादल की तरह मंडराता रहता था। However, one dull November day there was laughter in Saint Antoine. A barrel of wine had fallen from a passing cart. It had broken as it fell. The wine had run out over the road. The holes in the road had become pools of red wine. The miserable people rushed out to drink what they could. Some fell on their knees and drank like dogs. Others collected the wine in their hands. Some others dipped rag, rags into the wine. They laughed. Laughter was a strange sound in Saint Antoine. A tall, thin man dipped his figure, fingers in the red mud. एक दिन नवंबर का दिन था, वहाँ पर खुशी का माहौल बना सेंट एंटोइन में। क्या हुआ था, एक बैरल, एक मतलब बहुत बड़ा कुंड टाइप जा रहा था वाइन का एक रास्ते से, तो वो गिर जाता है और गिरते ही वो टूट जाता है और जैसे ही वो टूटता है सारे रोड पर वाइन ही वाइन बिखर जाती है और जो होल वगैरह गड्ढे वगैरह थे सब में वाइन भर जाती है। एक तरह से वाइन की वहाँ पर बाढ़ सी आ जाती है और जो दुखी लोग थे वो सारे उसे पीने के लिए भागते हैं और कुछ लोग अपने घुटनों पर बैठकर कुत्तों की तरह उसे चाटते हैं और कुछ अपने हैंड में कलेक्ट करते हैं और कुछ लोग अपने कपड़ों में उसे डिप करके फिर पीते हैं। दे लाफ्ट, और वो वहाँ पर उनमें खुशी का माहौल बन जाता है और लाफ, लेकिन वहाँ पर हँसी जो है बहुत अजीब साउंड कर रही थी उस शहर में।
और तभी एक लंबा सा पतला सा आदमी होता है, वो अपनी फिंगर डिप करता है उस रेड वाइन में और फिर क्या करता है वो? He wrote in large letters on the wall blood. The time was near when blood, not wine, would flow in the streets of Saint Antoine. और वो बड़े बड़े अक्षरों में दीवार पर ब्लड लिख देता है उस वाइन से और उस समय वहाँ वो टाइम आ जाता है कि जब वहाँ पर ब्लड बहने का टाइम आ जाता है सेंट एंटोइन में। The barrel had been on its way to the wine shop at the corner of the street. The owner of the wine shop, Monsieur Defarge, was standing in his doorway. He was watching the scene as he watched. His face showed both pity and anger. There was pity for the misery of the people. There was anger against the rich who caused that misery. Defarge spoke to the tall, thin man. Yes, Gaspard, soon the time will come for blood, soon, very soon. फिर वो बैरल कहाँ जानी होती है? उसी गली में कोने पर एक वाइन शॉप होती है, वहाँ पर उसे जाना होता था। ले और वो जो उस दुकान का मालिक है, वाइन शॉप का मालिक, वो दूर से ही ये सब देख रहा होता है अपने गेट पर खड़े हुए। उसका नाम होता है मोन्सेल डिफार्ज। वो सारा सीन देख रहा होता है। जब वो देखता है तो उसके चेहरे पर गुस्सा भी होता है और दया भी होती है। दया होती है लोगों के कष्ट देखकर और गुस्सा आता है उसे अमीर लोगों पर जिन्होंने ये गरीबी, ये दुख उन्हें दिया है। डिफार्ज उस लंबे पतले आदमी से कहता है जिसने वो ब्लड लिखा था दीवार पर, गस्पार्ड जल्द ही यहाँ पर ब्लड का टाइम आने वाला है, जल्दी यहाँ खून बहने वाला है। Defarge went inside his wine shop. Madame Defarge was sitting in her usual place behind the counter. As usual, she was knitting. Madame Defarge, like her husband, was about thirty years of age. Both were rather stout. The faces of both showed great strength of character. Defarge फिर अपने दुकान के अंदर चला जाता है। वहां पर मैडम डिफार्ज, उसकी वाइफ मैडम डिसार्ज डिफार्ज, वो काउंटर पर बैठी हुई होती है और सिलाई बुन रही होती है, बुनाई कर रही होती है। मैडम डिफार्ज अपने हस्बैंड की तरह थर्टी इयर्स के अराउंड होती है और दोनों ही मोटे होते हैं हल्के से। When Madame Defarge saw her husband, he she gave a little cough. Then she looked towards the corner of the shop. Defarge followed her look. He saw two strangers sitting at a table. One was an elderly gentleman, clearly an Englishman. The other was a young lady. The elderly gentleman went up to Defarge. और जैसे ही मैडम जैसे ही डिफार्ज अंदर आता है, मैडम डिफार्ज हल्का सा खांसती है, उसकी तरफ देखती है अपने हस्बैंड की तरफ, और फिर वो दूसरी एक शॉप के कॉर्नर पर देखती हैं, उसके पीछे पीछे डिफार्ज भी देखता है। वहां पर दो स्ट्रेंजर्स, दो अजनबी टेबल पर बैठे होते हैं। उनमें से एक जेंटल, एक थोड़ा बड़ा सा बूढ़ा सा आदमी होता है, इंग्लिश मैन था वो, और दूसरी एक लड़की होती है। The elderly gentleman और वो बूढ़ा आदमी डिफार्ज के पास आता है। My name is Jarvis Lorry I am the guardian of this young lady her name is Lucie Manette फिर वो आकर वो एल्डरली जेंटलमैन डिफार्ज से कहता है कि मेरा नाम जेरविस लॉरी है, मैं इस यंग लेडी का गार्जियन हूँ और उसका नाम ल्यूसी मैनेट है। ल्यूसी मैनेट एक्सक्लेम डिफार्ज उसका नाम सुनकर डिफार्ज चौंकता है और कहता है Lucie Manette yes she is a daughter of doctor Manette और वो बताता है, जी, ये डॉक्टर मैनेट की बेटी है। Defarge go went down on one knee. He kissed the hand of young lady with great respect. Defarge had been the servant of Lucy's father, Dr. Manette, but that was about 18 years ago. That was before Dr. Manette was put into prison. Dr. Manette had now been set free and Lucy had come to take her father home. Defarge अपने घुटनों पर बैठ जाता है और ल्यूसी मैनेट के हैंड को किस करता है बड़ी रिस्पेक्ट से। डिफार्ज, क्योंकि डिफार्ज उसके ल्यूसी के फादर डॉक्टर मैनेट का सर्वेंट रहता है अठारह साल पहले। और उसके बाद उसके बाद वो डॉक्टर मैनेट को प्रिजन में डाल दिया गया था। डॉक्टर मैनेट अब फ्री हो चुके थे और ल्यूसी उन्हें अपने घर वापस ले जाने आई थी। May we see doctor Manette asked Mister Lorry. तो मिस्टर लोरी कहते हैं कि हम डॉक्टर मैनेट को देख सकते हैं। I will take you to him. और फिर डिफार्ज उन्हें उनके पास कहता है, मैं लेकर चलता हूँ। Defarge led the way across the courtyard, then up then up some steep stairs. How is he? Whispered Mister Lorry. You will see. Defarge उन्हें एक आंगन से सीढ़ियों पर ले जाता है। फिर धीरे से मिस्टर लोरी उनसे पूछते हैं वो कैसे हैं, तो वो कहता है तुम ही देख लेना। Is he is he much changed changed you won't know him. तो वो कहता है कि क्या वो कुछ बदल गए हैं? वो कहता है तुम उन्हें नहीं जानते। Before they reached the top of the stairs, Defarge took a key out of his pocket. Is he locked in? Yes, he is frightened. If the door is not locked, he is lived so long like that. फिर वो क्या, जब वो स्टेयर्स पर पहुंच, ऊपर पहुंच जाते हैं, डिफार्ज अपने जेब से, पॉकेट से कीज, चाबियां निकालता है। तो वो लोरी पूछते हैं कि क्या वो अंदर बंद है, लॉक है? तो वो कहता है हाँ, उन्हें डर लगता है अगर उन्हें लॉक ना करा जाए, क्योंकि उन्हें आदत पड़ चुकी है, वो काफ़ी टाइम से ऐसे ही रह रहे थे। Mister Lorry and Defarge were talking in whispers. Lucie, who was behind them, could not hear what they were saying, but her face was pale and she was trembling.
मिस्टर लोरी और डिफार्ज जो हैं बड़े धीरे धीरे बातें कर रहे थे। ल्यूसी उनके पीछे थी, उसे उसे कुछ नहीं सुनाई दे रहा था वो क्या बात कर रहे थे, लेकिन वो बहुत डरी हुई, कांप रही थी। Mr Lorry turned round. Be brave Lucy, he said. Think how happy your father will be when he sees you. तो लोरी उनसे कहते हैं कि आप ब्रेव बनो और सोचो तुम्हारे पापा कितने खुश होंगे तुम्हें देखकर। They reached the top of the stairs. Three men were standing by a door looking through the cracks in it. Is that Doctor Manette's room? Asked Mr. Lorry in an angry tone. The men went away when they saw Defarge and the two strangers. Are you making a public show of the doctor? Whispered Mr. Lorry angrily. जब वो सीढ़ी ऊपर पहुंच जाते हैं, तीन आदमी क्रैक से मिस्टर डॉक्टर के डॉक्टर के रूम में अंदर देख रहे होते हैं क्रैक से। तो मिस्टर लोरी पूछते हैं गुस्से में, क्या ये डॉक्टर मैनेट का रूम है? और वो जब उन आदमियों को देखता है तो वो भाग जाते हैं। फिर वो मिस्टर लोरी क्या गुस्से में कहते हैं, तुमने क्या डॉक्टर का पब्लिक शो बना रखा है? I let a few friends of mine see him. It's a lesson for them, Defarge answered calmly. Then he added, you are English, you can't understand how things are here. फिर वो कहता है, मैंने अपने कुछ दोस्तों को कह रखा है कि वो उन्हें देख सकते हैं, वो उनके लिए एक सबक है। डिफार्ज बड़े आराम से आंसर देता है और कहता है, तुम इंग्लिश हो, तुम्हें नहीं समझ में आएगा कि यहाँ चीज़ें कैसी हैं। Defarge unlocked the door of doctor's room. He went in. Mr. Lorry stood with Lucy in the doorway. There was little light in the room. Come in, come in, called Defarge. Lucy stood there trembling like a, like a leaf. I am afraid, she said. Oh, I feel so afraid. Mr. Lorry took her arm and led her inside the room. Defarge doctors के रूम को अनलॉक करता है, खोलता है और वो अंदर जाता है और मिस्टर लोरी ल्यूसी के साथ बाहर ही खड़े होते हैं। अंदर हल्की सी लाइट होती है। फिर डिफार्ज अंदर जाके कहते हैं, अंदर आओ, अंदर आओ। ल्यूसी वहां खड़ी रहती है, कांपती रहती है। वो कहती है, नहीं, मुझे डर लग रहा है जाने से, मुझे डर लग रहा है। तो मिस्टर लोरी उसका हाथ पकड़ते हैं और उसे अंदर ले जाते हैं। At the far end, a man was bending low over a shoemaker's bench. His back was towards the door. Uh, the, his face was turned towards the light coming from a tiny window. His long hair was snow white. His clothes hung like rugs from his thin shoulders. और आखिर में अब वो आदमी डोर से पीठ करके बैठा था और उसकी नज़र हल्की सी एक छोटी सी विंडो थी, उसकी तरफ लाइट आ रही थी, उसकी तरफ उनकी नज़र थी और वो shoe maker बेंच पर झुके हुए बैठे थे। उनके लंबे लंबे बाल स्नो वाइट, बिल्कुल वाइट कलर के थे और उनके कपड़े बिल्कुल उनके पतले पतले कंधों से लटके हुए थे। इस लेसन के वर्ड मीनिंग एंड।